नमस्कार मेरे नाम ब्रजेश राजपूत है अंकट में बात करेंगे फिल्मों को राजनीती के दाएरे में बांधने की कि मध्यप्देश में ये माहौल सुरू हुआ है डीपिका पधुकॉन के जैनियू के प्रोटरेश्ट में भाग लेने में क्या गई सारे लोग उनके खिलाफ हो गया लगाता वह पर गेंपेंच चलाया गया कुछ लोगों के द्वारा मगा दीपिका को अकेला घीरते देख उ उसके बाद मद्यपदेश सरकार ने डिपीका की फिल्म छपाक को मद्यपदेश में टेक्स्प्री गोशत कर दिया बात यहीं तक नहीं थमी कॉंगेस के चात्र संगटन एने स्यूआई ने कई जगों पर छपाक फिल्म को फ्री में दिखाने की कवायत की और जब यह सब हो र लोग चात्रों को मुफ्त टिकेट दे रहा है थे फिल्म छपाक देखने के लिए तो दूसी तरफ बीजेपी के पूर विदायक तानाजी फिल्म के लिए मुफ्त टिकेट बांट रहे थे दोनों के भी जमके नारे बाजी हुई माहौल बना पॉलिस को बलाना पड़ा मगर इस सब का शिकार हो गए वो वो लोग जो फिल्म देखने आये थे किसी राजनीती के खेमे बाजी में बटे हुए नहीं थे इसके बाद मद्यपडेश में दोनों पार्टी को निता की तरफ से फिल्मों को लेकर बयान बाजी शुरू हो गई बीजेपी के लोग जहां बात क लगे कि ताना जी अच्छी फिल्म है तो कौंगे इसके लोग च्छापाक फिल्म को बहतर बताने लगे बात यहीं तक नहीं रुकी हमारे मुख्यमंती कमलनाथ ने लगा था टूट करकर च्छापाक की तारीफ की तो उसके बाद मद्यपडेश के नेता पतिपक्ष भी पी अपने शहर के थेटर हॉल में पूरे दिन एक चार शो ताना जी के बच्छों को बुफ्त में फिल्म दिखाई और यहां पर बात और आगे बढ़ गई मद्यपडेश सरकार ने एक अभियान चलाना शुरू किया है कमलनाथ ने ट्वीट करके कहा कि जिस तरीके से तेजाब खुले में विक्रा है उसको रोका जाना चाहिए उन्होंने सारी कलेक्टर स्कॉाडेश दिये कि तेजाब के खुले में विक्री पर पापंदी लगाई जाए और मद्यपडेश के कई जिलों में अब एक कैमपेंग चलाय जा रहा है कि किस तरीके से तेजाब की खुले आम बिक्री को रुका जाए तो कुल मिलाकर ऐसा लगा रहा कि मद्यपडेश में एक माहौल बन गया है दोनों फिल्मों का अलग अलग डायरे में बाढ़ लिया गया है और बीजेपी कॉंगेस के लोग इन दोनों फिल्मों को अपने अपने तरीके से अपने पक्षकी मान के प बनती हैं तो इसको प्रमोट किया जाना चाहिए इसको टक्सप्री किया जाना चाईए सिन्धिया के एंगजी सी नेता मूँ छय पाती गूरया है जो चौल में यूरा थाणा घिल्मों को बरा बता रहे थे मगर हमारह तो यह मानना है कि प्लू ही राजनीती बेर के देखना चाहिए फिल्मों को विचाधारा में बांटना या किसी दाइरे में रखना बेहत गलत है क्योंकि फिल्में सिर्फ मनुरंजन के लिए होती है और फिल्मों को देखते वक्त किसी विचाधारा से प्रवावित नहीं होना चाहिए यह एबीपी नियूज आपको रखे अगे